रहे हैं। आपने कहा था कोई बड़ी बात नहीं है, मैं सुन रही थी आधे घंटे से।
आपने मुझे गाली दी।
नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जय भीम, जोहार। मेरा नाम है Navin kumar. समझ तो गए ही होंगे, एबीवीपी वाले शर्मा जी ने नारी सम्मान का झंडा इतना ऊंचा उठा दिया कि एंकर सीट पर बैठे बैठे खुद ही उखड़ गए, और उखड़ गए तो उखड़ गए।
सुन रही थी आधे घंटे से।
indiatv को पट्टी चलाना चाहिए, टेलीविजन इतिहास में पहली बार। जी हां, गोदी मीडिया के बाजार में एकदम नया आइटम गिरा है, पद्म भूषण पांडे की पत्रकारिता। congress की प्रवक्ता प्रेस कॉन्फ्रेंस में ही रो पड़ी और सिसकते हुए कहा, indiatv के मालिक और भाजपा के दुलारे पत्रकार ने ऑन एयर मेरी बहन तक, अब आगे नहीं बताएंगे।
मेरे माँ बाप, मेरे बूढ़े सास ससुर, मेरे बच्चे, सब वो वीडियो देख रहे थे।
अब दुनिया कह रही है कि पद्म भूषण पांडे रजत शर्मा ने हद कर दी, और गोदी मीडिया के बाकुरे कह रहे हैं कि आपने हद नहीं की, हमें गद गद कर दिया। आप तो पहुंचे खिलाड़ी निकले महाराज, एक ही बार में गोदी मीडिया के सम्राट का खिताब ले उड़े पंडित जी। हमारे यहां तो गेस्ट लोग आपस में नोचा नोची करते थे, एंकर पर पानी फेंक देते थे, टीवी पत्रकारिता की कुछ महान घटनाएं पटका पटकी तक भी पहुंची हैं, लेकिन आपका वाला आइटम लाजवाब है पंडित जी। इसको कहते हैं पंडिताई, सीधे गोल ही कर दिया है।
congress के लाखों करोड़ों लोग, इस देश की जनता वो वीडियो देख रही थी, आपने मुझे गाली दी।
दरअसल पद्म भूषण पंडित रजत शर्मा ने संवाद तो अपनी आत्मा से किया होगा, लेकिन उन्हें एहसास ही नहीं हुआ कि आत्मा लपक के जीभ पर चढ़ गई और लपलपाती हुई जीभ स्टूडियो के माइक्रोफोन को चाटते हुए हेलो हेलो माइक टेस्टिंग करने लगी।
देख रहे हैं। आपने कहा था कोई बड़ी बात नहीं है, मैं सुन रही थी आधे घंटे से।
टीवी पत्रकारिता के स्टूडियो से ऐसे पावन श्लोक के उच्चारित हुए पांच दिन गुजर गए। पद्मभूषण शर्मा को लगा कि बात आई गई हो गई, लेकिन आजकल के लौंडे बड़े पाजी होते हैं, माइक्रोस्कोप से ध्वनियों का परीक्षण करते हैं कमबख्त। और ऐसे ही एक सहनशील दर्शक ने पकड़ लिया कि मामला तो ज्वलनशील है।
सुन रही थी आधे घंटे से।
ragininayak का ध्यान भी इस पर तब गया जब बहुत सारे लोग उन्हें indiatv वाले पद्मभूषण रजत शर्मा के साथ टैग करके पूछने लगे कि बहन सुनकर बताना ये वही वाला श्लोक है ना जो हम समझ रहे हैं। और बहुत पड़ताल के बाद ragininayak ने पहले ट्वीट किया और इसके बाद जुबान खोली।
सिर्फ इसलिए कि मैं ईमानदारी से अपनी पार्टी का काम कर रही हूँ।
अब ragininayak का कहना है कि पद्मभूषण शर्मा ने बहन की गाली दी है और शर्मा जी का ब्रिगेड कह रहा है कि ये तो ब्राह्मण का आशीर्वाद है, माथा झुकाकर thank you बोलो। इस पर एक साथ तीन जगह खलबली मची।
congress में खलबली मची, भाजपा में खलबली मची और indiatv के दफ्तर में खलबली मची। अब पूछिए खलबली क्यों मची? रागिनी नायक से सुनिए।
और सिर्फ गाली नहीं दी, उसके बाद सुबह आपने मुझे धमकाना शुरू किया।
क्यों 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 हुआ क्या बहन?
आपने कहना शुरू किया कि अगर प्रेस कॉन्फ्रेंस किया जाएगा तो डेफेमेशन का केस करेंगे। मतलब आप चोरी करें, उसके बाद आप सीना चोरी करें।
नहीं नहीं, अगर ऐसा हुआ है तब तो ये एकदम गलत बात है, सरासर गलत बात। अब पब्लिक पूछ रही है कि अच्छा ये पद्म भूषण वाले पंडित जी लोग भी इस कला में इतने प्रवीण होते हैं क्या?
सुन रही थी आधे घंटे से।
अब देखिए कि शर्मा जी जब रागिनी नायक के दावे के मुताबिक उनकी बहन के साथ कुंठित वाचिक अंतरंगता कायम करने की कामना कर रहे थे, तो indiatv की एक महिला एंकर उसी फ्रेम में दांत चियार रही थी, बोले तो निपोर रही थी, हो हो कर रही थी। इस बात पर मगन हो रही थी कि रजत शर्मा के साथ, मालिक के साथ स्क्रीन शेयर करने को मिल गया। एक बार भी उसके चेहरे पर अपने बॉस के टपोरी संस्कारों को लेकर लाज नहीं आई, एक बार भी नहीं टोका कि रजत जी आप ये बोल क्या रहे हैं, आप ऑन एयर हैं, एक औरत से आप इस तरह की बात नहीं कर सकते। इन महिला एंकरों से आप संदेश खाली पर प्रवचन दिलवा लीजिए, जीभ पटक पटक कर पटक पटक कर पटक पटक कर ऐसे बोलेंगे कि तालू टूट जाए। लेकिन जब अपने साथ बैठी स्त्री के आत्मसम्मान को रौंदा जाए तो इन्हीं महिला एंकरों की अंतरात्मा मरघट में रात्रि विश्राम करने चली जाती है। हे माते, कुछ शर्म आती है या नहीं? या सब एक नौकरी के वास्ते अपने मालिक के जूते के नीचे उलीच दिया?
देख रहे हैं, आपने कहा था कोई बड़ी बात नहीं है, मैं सुन रही थी आधे घंटे से।
वैसे indiatv वाले रजत शर्मा रक्षाबंधन पर राखी खूब बंधवाते हैं और दुनिया की हर लड़की को सिर्फ अपनी बहन मानते हैं।
सुन रही थी आधे घंटे से।
रागिनी नायक ने आवाज उठाने से पहले हजार बार सोचा कि उन्हें इस पर बोलना चाहिए या चुप मारकर निकल जाना चाहिए, क्योंकि वो रजत शर्मा की ताकत और पहुंच से अच्छी तरह वाकिफ हैं। देश के प्रधानमंत्री, गृह मंत्री और यहां तक कि तमाम मंत्री और अफसर उनके निजी मेहमान हुआ करते हैं। और आरोपों के मुताबिक अगर ऐसा आदमी खुली धमकी दे कि अगर जुबान खोलोगी तो बर्बाद हो जाओगी, तो उसे नजरअंदाज नहीं किया जा सकता।
आपको लगता है कि आप कुछ भी करेंगे और बच के निकल जाएंगे क्योंकि मोदी जी का हाथ आपके ऊपर है।
यह कोई साधारण आरोप नहीं है साहब, लेकिन गोदी मीडिया अपने आप को धन्य महसूस कर रहा है। उसे लग रहा है कि अब आया है अपना असली नेता। मुरुगन, रौदरी, खोपड़ा, सदाकत और मरसिया जैसों की आत्मा तृप्त हो गई है कि अब आया है हमारा नायक, सड़सठ साल का शेर, जो रागिनी नायक के मुताबिक टीवी के लाइव टेलीकास्ट में मां बहन तक पहुंच जाता है।
सुन रही थी आधे घंटे से।
इस पर हंगामा खड़ा हो गया है।
ऐसे लोग नारी सम्मान का झंडा उछालते हैं, मोदी की पालकी उठाते हैं और अपने आप को पत्रकारिता का झंडा बरदार बताते हैं। रजत शर्मा के इन्हीं विशिष्ट गुणों के लिए मोदी सरकार ने 2018 में उन्हें देश के तीसरे सबसे बड़े नागरिक सम्मान पद्म भूषण के लिए आगे बढ़ाया था।
और ये आंसू सिर्फ इसलिए नहीं है कि मेरा अपमान हुआ है, ये आंसू इसलिए कि आप सोचते हैं कि सत्ता का घमंड इतना है, अहंकार इतना है।
तो पद्म भूषण पंडित रजत शर्मा ने टीवी पत्रकारिता में एक नया अध्याय जोड़ दिया है, मां बहन का अध्याय। पत्रकारिता के छात्र और शोधार्थी आने वाले दिनों में जब इसकी व्याख्या करेंगे तो पीढ़ियां पत्रकारिता के इस पंडित से पूछेंगी कि आपने ऐसा क्यों किया था पद्म भूषण पांडे जी।
आप गाली दें, उसके बाद आप कहें कि आप ही डेफेमेशन का केस करेंगे।
तो आपको एक नागरिक के तौर पर क्या लगता है, रजत शर्मा का क्या होगा? और इससे पहले का सवाल यह है कि क्या रजत शर्मा शर्मिंदा भी महसूस कर रहे होंगे? हम बताते हैं, सवाल ही नहीं, वो निश्चित तौर पर ragininayak पर मानहानि का मुकदमा करेंगे और यह साबित करने की कोशिश करेंगे कि वो जो बुदबुदा रहे थे वो तो नारी सम्मान के पक्ष में एक बहुत ही उत्तम श्लोक था।
आपको लगता है कि धमकाने से हम डर जाएंगे?
आपको यह जानकर हैरानी होगी कि भारत में नारी उत्पीड़न के 70% से ज्यादा मामले सामने ही नहीं आते। कुछ लोक लाज के मारे, कुछ डर के मारे और कुछ पैसे पहुंच या जानकारी के अभाव में। ragininayak इन तीनों ही खांचों में फिट नहीं बैठती। भाजपा की लीद पत्रकारिता के पद्म भूषण शर्मा इस बार बुरी तरह फंस गए। इस वीडियो में इतना ही। Article19 India को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर कीजिए। नमस्कार।